Hello guys, a very good morning to all of you. स्वागत है आप सभी का online study academy में। आज डेट है 4 अप्रैल 2021 और आज के डेट के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं वो डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट करंट अफेयर सबसे पहले पाने के लिए। आइए शुरू करते हैं अब। तो आज का पहला अपडेट है India topped in digital payments list with 25.5 billion real time transactions in 2020। Bharat 2020 में 25.5 बिलियन रियल टाइम लेन देन के साथ डिजिटल भुगतान सूची में सबसे ऊपर रहा। तो अभी हाल ही में एसीआई वर्ल्ड वाइड ने एक रिपोर्ट प्रकाशित की है। रिपोर्ट का नाम है prime time for real time 2021 और इस रिपोर्ट के अनुसार ये बताया गया कि पूरे विश्व भर में जो भी डिजिटल ट्रांजैक्शन हुए हैं 2020 में, तो उस सूची में भारत सबसे ऊपर रहा है। भारत ने टोटल 25.5 बिलियन ट्रांजैक्शन हुए हैं। और वहीं दूसरे नंबर पर रहा इस लिस्ट में चाइना, जहां पे 15.7 बिलियन ट्रांजैक्शन हुए 2020 में। और तीसरे नंबर पर रहा है साउथ कोरिया, जहां पे 6 बिलियन ट्रांजैक्शन हुए हैं 2020 में। तो याद रखिएगा, पहले पे भारत, दूसरे पे चाइना और तीसरे पे साउथ कोरिया। और पूरे विश्व भर की बात करें तो 2020 में 70.3 बिलियन डिजिटल ट्रांजैक्शन हुए हैं। इसके अलावा इस रिपोर्ट में ये भी बताया गया कि 2025 आते आते भारत में जो डिजिटल पेमेंट है वहाँ पे 71.7% हो जाएगा जो भी ट्रांजैक्शन होते हैं, मतलब ओवरऑल तो डिजिटल पेमेंट के द्वारा जो भी, अ, ट्रांजैक्शन होते हैं डिजिटली वो 71.7% होंगे। और जो बाकी के मोड हैं पेमेंट के लिए, जैसे कि कैश हो गया, चेक हो गया या कोई और अलग, अ, फॉर्म है, तरीका है पेमेंट करने का, तो ये सिर्फ 28.3% रह जाएंगे। कब तक? 2025 आते तक। नेक्स्ट अपडेट है Sri Lanka chaired the recently held seventeenth BIMSTEC ministerial meet. Sri Lanka ने हाल ही में आयोजित 17वीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की है। तो बिम्स्टेक का मतलब होता है the Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation, जो कि 7 कंट्रीज़ का ग्रुप है। तो हाल ही में यहाँ की मंत्री स्तरीय बैठक हुई थी और इस साल ये 17वीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक थी। इसकी अध्यक्षता की थी श्रीलंका ने। ये जो मीटिंग थी पेंडेमिक के कारण वर्चुअली हुई थी कोलंबो में। ओके, कोलंबो से इसे ऑर्गेनाइज कराया गया था। तो यहाँ पे भारत के external affair minister S Jaishankar ji ने वर्चुअली एड्रेस किया है, वर्चुअली संबोधित किया था इस मीटिंग को। और उन्होंने इस मीटिंग में बताया कि जो साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं और जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ हैं उनके बीच में जो कनेक्टिविटी है उसको बढ़ाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उसके लिए मास्टर कनेक्टिविटी प्लान पे भी बात की गई इस मीटिंग में। तो बिम्स्टेक मैंने आपको बताया कि 7 एशियन कंट्रीज़ का ग्रुप है, जिसमें से 5 साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल और श्रीलंका, जबकि 2 साउथ ईस्ट एशिया कंट्रीज़ हैं जो कि है म्यांमार और थाईलैंड। ओके, बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर है बांग्लादेश की कैपिटल ढाका में और यहाँ के सेक्रेटरी जनरल हैं तेंजिन लेकफेल।
नेक्स्ट अपडेट है Gujarat assembly passed the freedom of religion act 2003 bill. Gujarat विधानसभा ने स्वतंत्रता अधिनियम 2003 विधेयक पारित किया है। तो अभी हाल ही में गुजरात सरकार ने एक बिल को पास किया है। बिल का नाम आपको याद रखना है फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक्ट 2003, ये बिल का नाम है। तो जो लोग भी शादी का झांसा देके या और भी गैर कानूनी तरीकों से दूसरों का धर्म परिवर्तन कराते हैं, उनके लिए ये बिल पास किया गया है। जो भी इसमें दोषी पाए जाएँगे उनको तीन से लेकर दस साल तक की सज़ा दी जाएगी। उसके साथ ही पाँच लाख रुपए तक का आर्थिक दंड भी दिया जाएगा। तो जिस तरह से उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में एंटी कन्वर्जन लॉ जो है ये चल रहा है, काम कर रहा है, उसी तरह से गुजरात असेंबली ने पास कर दिया है फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक्ट 2003। ओके, गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर, चीफ मिनिस्टर हैं विजय रूपानी और गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत। नेक्स्ट अपडेट है six lakes of Jammu and Kashmir including Dal Lake will be declared as protected wetlands. Dal झील सहित जम्मू और कश्मीर की छह झीलों को संरक्षित आर्द्र भूमि घोषित किया जाएगा। तो जो जम्मू और कश्मीर है वहाँ की टोटल छः झीलों को प्रोटेक्टेड वेटलैंड्स यानी कि संरक्षित आर्द्र भूमि के रूप में घोषित किया जाएगा और ये डिसीजन लिया गया है वहाँ के इकोसिस्टम को बचाने के लिए, उनको प्रिजर्व करने के लिए। तो जो छः लेक्स हैं इनमें से तीन कश्मीर की हैं और तीन जम्मू की हैं। कश्मीर की है वुलर, डल और निगिन लेक, और वहीं जम्मू की है सनासर, मानसबल और पुरमंडल लेक। तो ये छः लेक का आपको नाम याद रखना है, इन्हीं को डिक्लेयर किया जाएगा प्रोटेक्टेड वेटलैंड्स के रूप में। और बात करते हैं जम्मू और कश्मीर की, तो इसको यूनियन टेरिटरी का स्टेटस मिला था इकतीस अक्टूबर 2019 को। लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा जी, कैपिटल है समर में श्रीनगर और विंटर में जम्मू। नेक्स्ट अपडेट है Eduard Heger has been appointed as new prime minister of Slovakia. Eduard Heger को स्लोवाकिया का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। तो ये हैं एडवर्ड हेगर। और बात करें तो पहले ये स्लोवाकिया में फाइनेंस मिनिस्टर थे और अभी हाल ही में जो स्लोवाकिया के प्रेसिडेंट हैं ज़ुज़ाना कैपुटोवा, इन्होंने डिसाइड किया है कि जो एडवर्ड हेगर हैं इनको स्लोवाकिया का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया जाएगा। और जो यहाँ के पुराने प्रधानमंत्री थे आइगोर मैटोविक, इनको अब स्लोवाकिया के फाइनेंस मिनिस्टर के रूप में नियुक्त किया जाएगा। तो ये आपको याद रखने हैं नाम, खासकर एडवर्ड हेगर का, क्योंकि ये नए प्रधानमंत्री बने हैं। और स्लोवाकिया की बात करें तो कैपिटल है ब्रतिस्लावा और करेंसी है यूरो। नेक्स्ट अपडेट है Urjit Patel appointed as additional director of Britannia Industries. Urjit Patel ji को ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज़ के अतिरिक्त निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। तो उर्जित पटेल जी आप सभी को पता है आरबीआई के चौबीसवें गवर्नर रह चुके हैं ये। हाल ही में इन्हें ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज़ में एडिशनल डायरेक्टर के रूप में यानी अतिरिक्त निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। इनका कार्यकाल होगा वहाँ पे पाँच सालों का, ओके। और इन्होंने आरबीआई के गवर्नर के रूप में कार्य किया था 2016 से 2018 तक, चौबीसवें गवर्नर थे, ये याद रखिएगा, ओके। तो बात करते हैं ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज़ की, तो यहाँ के सीईओ हैं वरुण बैरी, हेडक्वार्टर इसका बेंगलुरु में और इसकी स्थापना की गई थी अठारह सौ बानवे में।
नेक्स्ट अपडेट है Mallika Srinivasan will be appointed as chairperson of Public Enterprises Selection Board. Mallika Srinivasan ji को सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया जाएगा। तो ये है मल्लिका श्रीनिवासन जी। और अभी प्रेजेंट में ये जो टैफे आपने सुना होगा, जो ट्रैक्टर बनाती है जो कंपनी, जो कि भारत की दूसरी सबसे बड़ी और विश्व की तीसरी सबसे बड़ी ट्रैक्टर की मैन्युफैक्चरर है टैफे, वहाँ पे ये चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। और हाल ही में इन्हें पब्लिक इंटरप्राइजेज सिलेक्शन बोर्ड यानी कि पीईएसबी के चेयरपर्सन के रूप में नियुक्त किया गया है। ओके, इसके अलावा इन्होंने पद्मश्री अवार्ड भी जीता था 2014 में, ये भी आपको याद रखना है। और जो पीईएसबी है ये Ministry of Personnel Public Grievances and Pension के अंडर में काम करती है। इसका हेड ऑफिस है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट अपडेट है Russia registers world's first Covid vaccine for animals Carnivac Cov. रूस ने पशुओं के लिए विश्व का पहला कोविड वैक्सीन कार्निवाक कोव पंजीकृत किया है। तो आपको याद रखना है इसमें सबसे पहले तो वैक्सीन का नाम, ये है वैक्सीन का नाम कार्निवाक कोव। ओके, ये कोविड के लिए जानवरों के लिए बनाई गई पहली वैक्सीन है और हाल ही में रशिया ने इसे रजिस्टर कराया। तो ये भी आपको याद रखना है कि रशिया ने विश्व की पहली कोविड वैक्सीन बनाई है एनिमल्स के लिए। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का कहना है कि वैसे तो जानवरों से इंसानों में कोविड नाइन्टीन फैलने का कोई चांस नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत रेयर चांस है कि जो कुत्ते और बिल्ली होते हैं उनमें ये वायरस हो जाता है। हालांकि ज़्यादा असर नहीं करता, लेकिन फिर भी इन्फेक्ट हो जाते हैं। तो इसी कारण से ये कार्निवाक को बनाया गया है। ओके, बात करते हैं रशिया की, तो यहाँ की कैपिटल है मॉस्को, करेंसी है रशियन रूबल और प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन। नेक्स्ट अपडेट है Tashkent will host the 2023 AIBA men's world boxing championships. Tashkent 2023 AIBA पुरुषों के विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा। तो AIBA आपको पता है इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन, इन्होंने हाल ही में अनाउंसमेंट की है कि जो ताशकेंट है यानी कि उज्बेकिस्तान की कैपिटल जो है ताशकेंट, वहाँ पे 2023 के जो मेंस वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप होने वाले उसके मैचेस खेले जाएंगे। तो आपको याद रखना है ताशकेंट। ओके, ताशकेंट कैपिटल है उज्बेकिस्तान की। उज्बेकिस्तान के प्रेसिडेंट हैं शावकत मिर्जियोयेव, प्राइम मिनिस्टर हैं अब्दुल्ला अरिपोव और करेंसी है उज्बेकिस्तानी सोम। और जो AIBA है जो कि बॉक्सिंग के लिए पूरे विश्व भर में रेगुलेटिंग बॉडी है, इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन, यहाँ के प्रेसिडेंट हैं उमर क्रेमलेव। इसकी स्थापना हुई थी 1946 में और हेडक्वार्टर है इसका लॉजेन स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट अपडेट है Virat Kohli becomes brand ambassador of Digit Insurance. Virat Kohli Digit Insurance के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। तो हाल ही में भारतीय मेंस क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली अभी ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं डिजिट इंश्योरेंस के। और जो डिजिट इंश्योरेंस है ये क्या है, ये एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी है। ओके, तो यहाँ के ब्रांड एम्बेसडर बनने के बाद जो विराट कोहली हैं, दो चीज़ें हैं इनके पास करने के लिए। एक तो ये लोगों के बीच में जो इंश्योरेंस होता है, हेल्थ इंश्योरेंस होता है, उसकी इंपॉर्टेंस के बारे में बताएंगे, लोगों को जागरूक करेंगे। साथ ही जो भी डिजिट इंश्योरेंस के जो भी प्रोडक्ट्स हैं उनके बारे में भी लोगों को बताएंगे। ओके, तो जो डिजिट इंश्योरेंस है यहाँ के चेयरमैन हैं कामेश गोयल सीईओ और प्रिंसिपल ऑफिसर हैं विजय कुमार और इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। नेक्स्ट अपडेट है M Venkaiah Naidu has release the book titled Supari Palan authored by Shailendra Joshi. M Venkaiah Naidu ji ने शैलेंद्र जोशी द्वारा लिखित सुपारी पालन नामक पुस्तक का विमोचन किया है। तो यहाँ पे आपको पुस्तक का नाम याद रखना है, सुपारी पालन। किसने रिलीज़ किया है? एम वेंकैया नायडू जी ने, जो भारत के उपराष्ट्रपति हैं और साथ ही इस बुक, बुक के लेखक हैं शैलेंद्र जोशी जी। तो एक्चुअली में ये जो बुक है ये तेलुगु ट्रांसलेशन है बुक का। तो जिस बुक का ये ट्रांसलेशन है उसका नाम था eco tea calling towards people centric governance. Okay, इस बुक का ये ट्रांसलेशन है। और ये जो ओरिजिनल बुक थी ये लिखी गई थी तेलंगाना के पूर्व चीफ सेक्रेटरी श्री एस के जोशी के द्वारा। ओके, उसके बाद इस बुक को तेलुगु में ट्रांसलेट किया गया है किसके द्वारा? श्री अन्नावरापु ब्राह्मैया के द्वारा। और इस बुक के ऑथर हैं शैलेंद्र जोशी, साथ ही इस बुक के पब्लिशर हैं श्री मारुति। नेक्स्ट अपडेट है government declared 14 April birthday of doctor B R Ambedkar as public holiday. सरकार ने 14 अप्रैल doctor B R Ambedkar ji के जन्मदिन को सार्वजनिक अवकाश घोषित किया है। तभी हाल ही में गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि अब से हर साल जो 14 अप्रैल है, 14 अप्रैल को डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी की वर्षगांठ होती है, उनका बर्थडे होता है, तो अब से हर साल 14 अप्रैल को पब्लिक हॉलीडे घोषित कर दिया गया है। ओके, तो ये डिसीजन लिया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने। तो इस साल यानी 2021 में अंबेडकर जी की 138वीं वर्षगांठ मनाई जाएगी। और इसके अलावा एक चीज़ और बता दूं कि बी आर अंबेडकर जी को 1990 में मरणोपरांत भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था। तो ये पॉइंट आपको याद रखने हैं। तो ये थे आज के इंपॉर्टेंट अपडेट्स और करंट अफेयर्स। आई होप आपको यूज़फुल लगे होंगे। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इसलिए मेक श्योर बेल आइकन जरूर दबाइएगा। और रिवीजन के लिए अगर आपको पीडीएफ फाइल चाहिए तो उसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहाँ पे विजिट करके फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं कल कुछ नए करंट अफेयर्स के साथ। तब तक के लिए take care and thank you guys.